Hello everyone, welcome to QNS TV and I'm Anchal Miskeen and you're watching this chunk which is known as hashtag news informative. तो चलिए दोस्तों, हम हमारे इस news इन्फॉर्मेटिव का सिलसिला शुरू करते हैं। इस सिलसिले में जो आज हम आपके सामने खबर लेके आए हैं, ये पिछले कई दिनों से सोशल मीडिया पर अपनी जगह बनाए हुए था। अब क्योंकि ये खबर as a matter of information important है, तो हमने सोचा कि इसे एक स्पेशल चंक के तहत आप तक ज़रूर पहुंचाया जाए। अब इसमें खबर ये आई कि जो Jammu Kashmir के Farmers हैं वो पर्पल मिशन के तहत काफ़ी मुनाफा कमा रहे हैं और जिसे कहते हैं कहते हैं ना, this is bringing them big fortunes. अब अगर हम दोस्तों आपको पर्पल मिशन के बारे में थोड़ा बताएं तो पर्पल मिशन या पर्पल रेवोल्यूशन वो है जिसमें जो अरोमा ऑयल्स हैं उसको जो है उगाया जाता है और उसकी अरोमा प्लांट्स को बेसिकली उगाया जाता है, जिनकी फार्मिंग से जो ऑयल्स निकलते हैं, एसेंशियल ऑयल्स निकलते हैं, उन्हें मार्केट में बेचा जाता है। अब दोस्तों जो एसेंशियल ऑयल्स के बारे में जानते होंगे वो आपको पता होगा कि जो उनकी एक्सट्रैक्ट इतनी छोटी सी शीशी की बॉटल में मिलती है वो बहुत महंगी होती है और कुछ फ्रेगरेंसेस तो ऐसी होती हैं जो रेयर होती हैं और आसानी से नहीं मिलती हैं। तो अब इसी में जो पर्पल मिशन के अंडर मेन एक एरोमेटिक ऑयल जिसको इन लोगों ने इम्पोर्टेंस दी है, जिसको फोकस में रखा है, वो है लैवेंडर। जी हाँ, और दोस्तों अगर हम लैवेंडर की बात करें तो लैवेंडर एक ऐसा अरोमा है जो आपकी परफ्यूम्स के साथ साथ आपकी सोप में, आपके पाउडर में, आपकी इंसेंस स्टिक यानी कि अगरबत्ती में भी जो है यूज़ किया जाता है, इन्फ्यूज़ किया जाता है। यानी कि इंडियन मार्केट के लिहाज से अगर देखा जाए तो lavender is a good and a thumbs up aromatic oil जो हैंड्स डाउन आपको हर घर में कहीं ना कहीं किसी ना किसी एक प्रोडक्ट में प्रोडक्ट में यूज़ होता हुआ डेफिनेटली मिल जाएगा। अब अगर आपको इसके बारे में थोड़ा सा स्पेसिफाई करके बताएं तो जो ये पर्पल और लैवेंडर रेवोल्यूशन है, इसको 2016 में लॉन्च किया गया था by Union Ministry of Science and Technology through the Council of Scientific and Industrial Researches for Aroma Mission, that is CSIR, जो स्पेसिफिक अरोमा मिशन के लिए जो फोकस करते हैं उसमें डील करते हैं। अब इस मिशन का मेन जो एम था वो ये था कि जो एरोमेटिक क्रॉप्स है उसको हम अपने ही जो है डोमेस्टिक वे में, यानी कि अपने ही ज़मीन पर, अपने ही देश में उसे खुद उगाएं, हमें कहीं से इंपोर्ट ना करना पड़े। अब अगर आपको दोस्तों लैवेंडर कल्टीवेशन की बात बताएं तो ये अभी भी जे एंड के में कुछ 20 डिस्ट्रिक्ट्स में प्रैक्टिस किया जाता है, पर ये पहली बार ऐसा हुआ है कि इस मिशन के तहत जो है कई सारे Farmers को पहली बार जो है ये लैवेंडर की सैपलिंग्स फ्री में दी गई हैं। और जो दोस्तों पहले से ही लैवेंडर फार्मिंग में जुड़े हुए थे उनको पाँच से छः रुपये पर सैपलिंग के दाम पे ये जो है एरोमेटिक क्रॉप्स दिए गए, उनको मुहैया करवाए गए। अब दोस्तों आपको बताते हैं कि हमने अगर कहा कि ये फॉर्च्यून गिविंग है या उनके लिए बहुत प्रॉफिटेबल है Farmers के लिए, तो वो कैसे है। तो यहाँ पे Farmers का ये कहना है कि जो ये सैपलिंग है, जब ये इसकी खेती करते हैं लैवेंडर की, तो इनको कम से कम एक लीटर से जो है दस हज़ार रुपये की कमाई होती है। और अगर इनका जो वन हेक्टेयर ऑफ लैंड है उस पर हुई हुई खेती की बात करें तो वहाँ से इनको फोर्टी लीटर्स Of Lavender जो है ऑयल वो एक्सट्रैक्ट होता है। यानी कि अब आप सोच सकते हैं कि कितनी अच्छी कमाई जो ये Farmers हैं इस लैवेंडर की खेती से कर सकते हैं। और अब अगर आपको बताएं कि Jammu Kashmir में ऐसा कौन सा एक ख़ास डिस्ट्रिक्ट है जो सबसे ज़्यादा लैवेंडर फार्मिंग में सामने आया है, वो है Doda district, which has been leading its way in lavender farming. और अब अगर आपको बताएं तो इनके वहाँ चार डिस्टिलेशन यूनिट्स हैं जो C S I R I I M Jammu के कोलैबोरेशन में उस डिस्ट्रिक्ट में जो है उनको सेटअप किया गया है। अब देखिए दोस्तों, इस खबर से आपके लिए जो है एक इन्फॉर्मेशन का बेस क्रिएट हुआ, जिससे आपको ये पता चला कि there is something, there is a project known as purple mission या पर्पल रेवोल्यूशन, जो सी एस I R के अंडर जो है इसको इसको अमल में लाया जा रहा है। और पर्पल रेवोल्यूशन क्या है, जो बेसिकली एरोमेटिक क्रॉप्स की कल्टीवेशन और उनमें से निकलने वाले एसेंशियल ऑयल्स को जो है वो मार्केट में सप्लाई करने के लिए जो है वो एक बेस उसके लिए बनाई जा रही है, उसके लिए ये एक पूरा सेक्शन रखा है पर्पल रेवोल्यूशन। तो इससे ये एक आपके लिए नॉलेज बढ़ी। एक दूसरी नॉलेज ये बढ़ी कि Jammu Kashmir में Doda is the leading district जहाँ पे जो एरोमेटिक ऑयल्स है या लैवेंडर खासकर है उसकी खेती की जा रही है। और फिलहाल डोडा में चार जो है इसके डिस्टिलेशन यूनिट्स की स्थापना हो चुकी है, उनको सेटअप किया जा चुका है। तो इसी नोट के साथ दोस्तों और इस इंफॉर्मेशन के साथ हम फिलहाल आपसे यहीं विदा लेते हैं। We say bye to you and we promise, अगर हमारे पास फिर कोई ऐसी ही इंफॉर्मेटिव news आई या कोई एक ऐसी एसेंशियल news आई जो आपकी जाननी ज़रूरी होगी तो वो हम आप सभी के सामने लेकर ज़रूर हाजिर होंगे। तो फ़िलहाल दोस्तों आप मुझे और मेरी टीम को दीजिए इजाज़त and till then stay tuned to QNS TV.